आज हमारा टॉपिक है Temperature Controller System आप चाहरते हो Proporational Controller PI Controller PID Controller इसके अलावा एक On-Off Controller होता है जिसे Relay Controller में यह filler होता है तो आज हम On-Off Controller यानि Relay Controller की बादे में बात करते हैं तो सबसे पहले अगर आपको रि ले के बारे में जानना हो तो आपको आई बटल में लिंक मिलrint जाएगा रिप रिले के बारे में मैंने, विडियो बनाई वई अरेडी उसको देखकेई और अब हम चलते हैं रिले आड लिखा हुआ है जिसको हमने ड्राइवर में दिया हुआ है इंपुट और ये आवेन का है ये आवेन है हमारा जिसको जो है हीट पे मोड पे रखके हीटिंग स्टार्ट करेंगे और इसका जो है फीट बैक्स जो है सेंसर का जो है गया हुआ है फिर से और रिले का आपको पता है आन आफ दो ही सिच्वेशन होती है या तो आन होगा या तो आफ होगा तो इसको आन करते हैं फिलाज और यह सेट-पॉइंट पर ले जाकर कि टى मुपरेचर सेट करते हैं माल लिजिए हमने तेंपरेचर फिफ्टी डिग्री सेट कर दीत है ठीक है 50.2 सेट पॉइंट है इसका मतलब जब 50 degree temperature पहुँच जाएगा तब यह relay आफ हो जाएगी और जब 50 degree temperature से down होगा हमारा oven का temperature 50 degree से down होगा तो फिर से यह आन हो जाएगा रिले और oven जो है आन होगा तो इसके हम time और temperature का graph बनाएंगे और इसके बारे में analysis करेंगे सबसे पहले जो और control है उसके बारे में देखते हैं यह जो है main on off control करने के लिए है यह system को on करने के लिए है यह hysteresis का button है जो high hysteresis and low hysteresis को select करते हैं फिलाल हम high पर रखते हैं और यह जो है set point oven का set point set करने के लिए है जिसको move करके हम set कर सकते हैं यह हमने मान लीजिए 50 पर रख लिया है 50.3 है यह set point है और यह जो है measure measure mode में यह जो actual temperature है इसका oven का वो बिला दिया और इनका temperature बता रहा है और इसके अलावे यह oven का heat mode पे है यह heat mode पे on कर दिया हमने और यह timer time start हो गया है second में और यह आप देख रहा है temperature increase हो रहा है 10 second में 29.1 हो गया ऐसे यह time के जैसे जैसे increase हो रहा है और यह जो है oven का temperature increase हो रहा है इस तरह हम 10-10 second पे temperature note करेंगे और जो on of controller है उसकी characteristic ड्रा करेंगे time versus temperature और यह जो ideal graph है यह आप देख रहे हो 10-10 second पे reading लेकर हम देखेंगे कि हमारा जो practically graphic ऐसा है अब जो है हम stresses को low position पर रखते हैं इसके बाद on करते हैं set point दिया हुआ 50.2 ठीक है यह time versus temperature का graph है आप देख रहे हो temperature का y-axis पे and x-axis पे time का है और जो set point है 50 degree रखा था हमने और यह graph आ रहा है on of controller का इसी तरह आप भी reading note करें और अपना graph प्लाट करें और हमें comment box में बताएं कि आपका graph कैसा आ रहा है आपको जो है दो reading लेनी है एक high hysteresis पे और दूसरा जो है low hysteresis पे और दोनों graph को आपको compare करना है आप देख रहे हो यह high hysteresis पे जो graph है वो आ रहा है और low hysteresis का graph यह आप देख रहे हो यह जो है about 50 degree के आसपास ही control हो रहा है और इस तरह आप खुद reading लें और compare करें झाल झाल